आज मैं एक ऐसे भक्त के बारे में बताना जा रहा हूं जिसे पूरे जीवन शादियों का बड़ा शौक रहा। कितनी शादियां की, पूरा वीडियो देखेंगे तब आपको पता चलेगा। लेकिन आध्यात्मिकता का शिखर भी पाया। महाराज जी के अनन्य भक्तों में उनकी गिनती होती है। ये सब कुछ अगर आप जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। नमस्कार, मैं VINOD SHUKLA आपको सुनाता हूं baba neem karoli की अद्भुत गाथाएं। और अद्भुत गाथाओं की श्रृंखला में आज हम आपको लिए चलते हैं अमेरिका। विदेशी भक्तों की जो श्रृंखला चल रही है उसी के साथ साथ हम चल रहे हैं आपके साथ। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं कर्मिट मिचेल रिक्स के बारे में, जिन्हें महाराज जी ने नाम दिया था भगवान दास। 17 मई 1945 को आपका अमेरिका में जन्म हुआ था। बड़ी पाश्चात्य शैली जहां होती है, पाश्चात्य जगत की अलग-अलग रहने की व्यवस्थाएं, वहाँ की संस्कृत, वहाँ का हाव भाव, वहाँ का वातावरण अलग है। हम लोग भारत में रहते हैं तो यहाँ की मर्यादाएं हैं कुछ, और पाश्चात्य में वो मर्यादाएं वहाँ भी हैं, लेकिन उनको अपनाने की शैली अलग है, ठीक है ना। आज भी पाश्चात्य लोग हैं वो आध्यात्मिकता की खोज में भारत आते हैं और उन्हीं में से एक नाम कर्मिट मिचेल रिक्स का, जिन्हें महाराज जी ने भगवान दास नाम दिया था। 1945 में आपका जन्म होता है और 18 वर्ष की उम्र में वो पाश्चात्य जीवन शैली से उकता जाते हैं। उनको लगता है कि ये जो जीवन है ना, वो इस तरह से नहीं जीना चाहिए, कुछ अलग तरह का होना चाहिए। खोज में लग जाते हैं। कैलिफोर्निया जो अमेरिका में है वो स्थान छोड़ते हैं और यूरोप चले आते हैं और यूरोप से अफ्रीका आते हैं। खोज जारी रहती है और अफ्रीका के बाद जब उन्हें लगता है कि जिस चीज की वो खोज में है वो भारत चले आते हैं। भारत और भारतीय परिवेश, भारतीय संस्कृति उनमें रचपच जाती है और वो लगभग यहीं के हो जाते हैं। छह वर्ष तक उनका शोध चलता है, छह वर्ष तक वो बने रहते हैं। इसी बीच वो नेपाल भी जाते हैं, श्रीलंका भी जाते हैं। ये सब उनकी ये कहानी चल रही है। जब 1963 में कैलिफोर्निया छोड़ी, छह वर्ष उन्होंने ये यहाँ पर काम किया। इसी बीच में सन 1965 में, यानी तिरसठ में जब छोड़ा था तो दो, दो वर्ष बाद ही आपको महाराज जी के दर्शन हो गए थे।
अब आप समझ लीजिए कि जो देश विदेश में जो खोज कर रहे थे तो वो उनके दर्शन करते ही उनकी यात्रा संपूर्ण हो गई। क्योंकि जब किसी की खोज होती है, कहते हैं ना कि भगवान से मिलना है, भगवान को प्राप्त करना है जीवन में, तो नहीं तप करेंगे। और तप से भगवान जब मजबूर हो जाते हैं तो वो फिर भक्त को दर्शन देते हैं और क्या कहते हैं, मांग लो वरदान। ऐसा ही रिक्स के साथ होता है। और 1965 में जब वो मिलते हैं तो भगवान दास नाम महाराज जी उनको प्रदान करते हैं। बी हियर नाउ जो पुस्तक है रामदास की, आपने उनके साथ उसके सहलेखक कह लीजिए, सलाहकार कह लीजिए, काम किया है। उसमें बहुत सारे संस्मरण हैं। बी हियर नाउ में आपका उल्लेख रामदास ने बड़ी विस्तृत रूप से किया है। इन्होंने भी इट्स हियर नाउ उन्नीस सौ सत्तानवे में लिखी है और महाराज जी के संस्मरण भगवान दास ने विस्तृत रूप से बताए हैं। तो भगवान दास की जिंदगी में भी एक ऐसा काम हुआ जो उन्हें अमर कर गया। आपको बता दें कि जब डॉक्टर एल्पर्ट यानी रामदास अमेरिका से भारत आए थे तो उन्हें लाने वाले यही मिचेल रिक्स थे, यानी भगवान दास थे। भगवान दास के साथ ही आए थे डॉक्टर एल्पर्ट, जो विदेश में भक्तों की श्रृंखला में शिखर पर माने जाते हैं। तो उनको लाने का श्रेय इन्हीं भगवान दास को है। तो ये एक ऐसा काम भगवान दास की जीवन में हुआ, उनके कर कमलों से हुआ, उनके द्वारा हुआ, जो आज महाराज जी की जब भी गाथा गाई जाती है तो रामदास को याद किया जाता है और वहां आप प्रणम्य हो जाते हैं। मैं इनके व्यक्तिगत जीवन के बारे में आपको और कुछ पहलू बता दूं, क्योंकि मुझे जब भी अध्ययन करने का मौका मिलता है तो चाहे ब्लैक या वाइट, श्याम श्वेत दोनों पक्ष होते हैं आदमी की जिंदगी में, तो जो मिलता है मैं आपको परोसता हूं, यानी आपको देता हूं। भगवान दास, जैसा मैंने प्रारंभ में आपको बताया कि शादियों का बड़ा शौक था। सन 1972 में, 1972 में भगवान दास विवाह रचाते हैं भवानी नाम की महिला के साथ, और बेटी का जन्म होता है एक, और नाम रखा जाता है सोमा।
ये उनकी पहली शादी हुई। अब आप तो ये सोच रहे होंगे कि हम उनकी पूरी लिस्ट बताने जा रहे हैं। हाँ, बताऊंगा कि कितनी शादियां हुई, कैसे हुआ, और उनका जो आध्यात्मिक प्रशिक्षण है या आध्यात्मिक तप है वो भी चल रहा है। दो ही वर्ष बीते, 1974 में उन्होंने पुनः विवाह रचाया उषा नाम की महिला से, जिनके एक बेटा हुआ और एक बेटी हुई। बेटी का नाम ललिता और बेटा का नाम मीकियो। मैं नाम सहित बता रहा हूं आपको। तो ये दो शादियां उनकी हुई। अब जिंदगी कैसे चलती थी, क्या होता था पता नहीं, लेकिन 1974 में जब उनकी दूसरी शादी हुई तो एक उल्लेख ऐसा भी मिलता है, शारदा देवी नाम की महिला से भी उनके संबंध रहे। उन्होंने बड़ी बेबाकी से ये सब कुछ लिखा है। अगर लिखा नहीं होता तो हम नहीं बता पाते आपको। तो 1972 में पहली शादी, 1974 में दूसरी शादी और तीसरी महिला शारदा देवी से उनके संबंध रहे। इसके बाद एक स्टॉप लग गया। स्टॉप मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं अब उनकी चौथी शादी के बारे में बताने जा रहा हूं, जो 2020 में हुई। अमूल्य मां, अमूल्य मां उनको कहते थे। 2007 में उनके संपर्क में आए थे और 2020 में उन्होंने उनसे विवाह रचा लिया। अब आप समझिए कि 1945 में उनका जन्म हुआ है ना, और कितने साल के हो गए? <laughs> लगभग 74 साल के, है ना। और 74 साल में उनकी बेटी जो है सोमा, जो पहली शादी से हुई थी, वो भी 50-55 साल की हो गई, वो दूसरे बच्चे भी बड़े हो गए। और ये सब कुछ पाश्चात्य शैली में होता है। जहां भारतीय संस्कृति होती है वहां ऐसा बहुत कम होता है, कहीं रेयर केस में मिले। लेकिन भगवान दास की 4 शादियां हुई और आज भी वो आध्यात्मिक तप में लगे हुए हैं, योग प्रशिक्षक हैं, ऑनलाइन लोगों को बताते हैं योग के बारे में, आध्यात्मिकता के बारे में, और महाराज जी की गाथाओं के लिए वो विभिन्न शिविरों में आज बुलाए जाते हैं और वो उनके प्रवचन, उनके साथ के जो अनुभव हैं वो उन्हें बताते हैं। तो अगर एक व्यक्तिगत जिंदगी का एक पहलू अगर हम छोड़ दें, जिसे हम भारतीय संस्कृति में माइनस कहेंगे या ब्लैक पार्ट कहेंगे, अगर इसको छोड़ दें तो आध्यात्मिकता के शिखर पर भगवान दास ने बड़ी सफलता पाई। आज भी वो महाराज जी की गाथाओं को गाने के लिए, महाराज जी की गाथाओं को बताने के लिए, महाराज जी के बारे में प्रवचन देने के लिए, योग की शिक्षाओं के लिए पूरे विश्व में जाने जाते हैं। dastak media की तरफ से भगवान दास को शुभकामनाएं हैं कि वो अब अच्छी तरह रहें, ठीक है ना। चल पड़े, राम राम।